नमस्कार आप देख रहे हैं ओनलाइन यूज इंडिया और मैं हूँ आपके साथ मुनमुन रह्मान दोस्तों बाबा राम देप को बड़ा जटका लगा है बाबा राम देप की पतंजली की पांच दवाव को बैन कर दिया गया है क्या है इसके पीछे पूरा मामला बैन क्यों किया गया है यह आपको बताएंगे लेकिन इससे पहले दोस्तों बाबा राम देप जो है वो अकसर सुर्खियों में रहते हैं अकसर विवादों में भी रहते हैं और किस तरीके से वो अपनी पतंजली को सबसे अच्छा मानते हैं और कोविड में भी उन्होंने कहा था यह किस तरीके से जो हमने दवाई मनाई है वो सबसे ज़्यादा कारगर है और इसी के साथ बाबा राम देप जो है अलग अलग तरीके के बयान जो है आयुरुवेद को लेकर देते रहते हैं क्या है पूरा मामला आपको बताते हैं एन्टीवी की खबर आप अपने स्क्रीन पर देख रहे हैं खबर में लिखा है राम देप की पतंजली का पांच दवाव पर बैन को लेकर माफिया पर आरोप कहा अब तक आदेश नहीं मिला बाबा राम देप की पतंजली की पांच दवाव पर बैन लगा दिया है क्या है पूरा मामला ये आपको बताते हैं इससे पहले आपको याद होगा कि किस तरीके से एक खबर आई थी जिसमें पतंजली घी जो है उसको लेकर कहीं तरह की बाते सामने आई थी कि पतंजली घी जो है वो नकली है और पतंजली के कहीं प्रोडक्स कहीं उत्पार जो है उसमें जो है किस तरीके से मिलावट भी सामन इसीटीद सरकार्ट ढ़ेन दूंट में बढ़री तरीफ के दिवया Daima पया गिया रहती है इसनोट गूंट की star आप मफिया गया है तो, अछिन्राइ आरोप लगाया है रिपोर्ट्स में बताया गया है कि उत्राखन सरकार ने भ्रामक विग्यापनों का हवाला देते हुए दिव्या फार्मेसी की पांच दवाव के प्रोडक्शन पर बैन लगा दिया है यानि कि बैन लगाने की खबरों को जो है बाबा रामदेफ नकार रहे ह और कह रहे हैं कि इस पूरे मामले में साजिश की जा रही है और साजिश जो है वो आयूरुवेधी विरोधी ड्रग माफिया साजिश कर रहा है इसे के साथ खबर में आगे लिखा है कम्पनी की ओर से कहा गया है कि बड़े अकबारों की खबरों में जिस आदेश का हवाला दिया गया है उसकी कौपी उन्हें नहीं मिली साथ ही कहा कि लेकिन आयुरवेदी विरोधी ड्रग माफिया की सलनिप्तिता साफ है यानि कि बाबा राम देव जो है किस तरीके से इन आरोपों को खारिच कर रहे हैं और कहरें कि जिन आदेशों को न्यूस पेपर्स में दिखा जा रहा है कि पाच दवाओ को बैन कर दिया गया है उनकी कौपी उन्हें नहीं मिली कम्पनी ने एक बयान में कहा पतंजली के सभी प्रोड़क्स और दवाओ को बनाने में वैधानिक प्रक्रियाओं और अंतराश्ट्य मानुकों को पूरा करते हुए निधारित मानुकों क पालन किया जाता है इसके लिए बड़े स्तर की रिसर्च और क्वालिटी का पूरा ध्यान रखा जाता है इसके लिए 500 से जाधा वैध्यानिकों की मदद ली जाती है हाला कि आपने देखा होगा कि पिछले दिनों जो है पतंजली के कई प्रोड़क्स में मिलावट सामने आ रहे थे और यहां पर कंपनी कह रही है कि जो प्रोड़क्स हम लोग बनाते हैं उसकी वैधानिक प्रकरियाओ और अंतराश्चिय मानुकों को पूरा करती है और किस तरीके से उसकी जाच जो है वो 500 से जाधा वैध्यानिक करते हैं साथ ही कहा गया है कि आयुरवेद और लिखा गया है कि कंपनी की ओर से कहा गया है या तो विभाग अपनी गलती सुधार कर इस साज़श में शामिल वैक्ति के खिलाफ उचित कारवाई करें वरना इस साज़श के लिए जिमिदार वैक्तियों को सजा दिलाने के साथ पतंजली को हुए संसागत नुक्सान की भर प्रडक्शन को बंद करने के लिए कहा है जिने कंपनी ने ब्लड प्रेशर, मधुमे, घेंगा, ग्लूकोमा और उच्छ कॉलिस्ट्रॉल के इलाज की दवा के रूप में प्रचारित किया जा रहा है इन पांच दवाओ पर उत्राखंड सरकार ने एसी खबरेच अभी के प प्रेन लगाने के लिए उत्राखंड सरकार ने कहा गया हाला कि इस खबर का बाबा राम देप की जो कंपनी है वो इस खबर का खंडन कर रही है और कहरी कि हमें इस आदेश की कॉपी मिली ही नहीं है नियूस पेपर दा टेलिग्राफ की रिपोर्ट के मुताबिक दा आयुर्वेद एंड युनानी लाइसेंस निंग अथारटी उत्राखंड ने दिव्या फार्मेसी को मधुगृत, आईगृत, थाइरोगृत, बीपीगृत और लिपीडोम का प्रोडक्शन बंद करने का न देश दिया है, दा हिंदो के रिपोर्ट के मुताबिक आदेश, उतराखंड, आयुर्वेदिक और युनानी सर्विसेस के लाइसेंस ऑफिसर डॉक्टर जी एस, जंग पंगी के जारी किया था और पतंजली पर भ्रामक विज्यापनों का आरोप भी लगाया था, यानि कि इसमें बताया गया है कि दा टेलिग्राफ के रिपोर्ट में ये बताया गया कि किस तरीके से जो है, आयुर्वेद और युनानी सर्विसेस के लाइसेंस ऑफिसर डॉक्टर जी एस, जंग पानी ने जारी किया था और पतंजली पर भ्रामक विज्यापनों का आरोप भी खारिज कर रही है, हिंदुस्तान टाइम्स की रिपोर्ट के मुताविक केरल के नेत्र रोग विशेशक केवी बाबु द्वारा इस साल की जुलाइन में दायर एक शिकायत के आधार पर ये कारवाई की गई है, साथ ही बताया गया है कि केवी बाबु ने 11 अक्टूबर को इमेल के जरिए राज्य लाइसनिंग प्राधिकारन को एक और शिकायत भेजी थी, इसे के साथ दोस्तों आपने देखा कि किस तरीके से बाबारामदीव अक्सर विवादों में रहते हैं और पतंजीली को लेकर किस तरीके से आई दिन खबरे आती रहती हैं, पहले भी खब दिये हैं, लेकिन पतंजली का कहना है कि हमें उस आदेश की कौपी नहीं मिली है, और ये सब एक ड्रग माफिया जो है, वो सब उनकी साजिश है, इसे के साथ बाबारामदेव इन दिनों हेमंत सोरेइन की बहुत तारीफ कर रहे हैं, और बीजेपी पर टकराफ के सवाल पर उन्होंने यहाँ पर चुपी भी साध ली है, खबर में आपको दिखा रहे हैं, हिंदुस्तान लाइट की खबर है, खबर में लिखा है, योग गुरु बाबारामदेव ने की सीएम हेमंत की तारीफ, बीजेपी से टकराफ के सवाल पर साधी चुपी, यानि कि जारकन में जिस तरह का सियासी घमासान चल रहा है, एडी की कारवाई, जो केंदी जाच एजिंसी कारवाई कर रही है, मुख्य मंतरी के खिलाफ और उनके तमाम जो नेतागण है, विधायके उनके खिलाफ, उसको लेकर भी बाबारामदेव ने अपनी पृतिकरिया दी है, और किस तर कहने से नों ने इंकार कर दिया, राची एरपोर्ट पर जब पत्रकारों ने बाबारामदेव से सवाल पूछा कि क्या बीजेपी राजे सरकार को परेशान कर रही है, तब योग गुरु ने कहा कि ये राचनितिक विशे है, गौर तलब है कि बाबारामदेव को बीजेपी साथ ही चैनल को सब्सक्राइब कर लिए, बैल आइकोन को ज़रूर प्रेस कर लिए, ताकि जैसे कोई खबर, कोई वीडियो हम डाले, उसका नोटिफिकेशन आप तक सीधा बहुत सके